प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की विज्ञान की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम हाजिर हुए हैं नैस की तैयारी के लिए तीसरा वीडियो लेकर के हाजिर। हम तैयारी कर रहे हैं कक्षा आठ नैस विज्ञान की। तो हमने उनतालीस प्रश्न जो है वो पहले हल कर लिए थे। आगे आज हम चालीस से लेकर के साठ तक प्रश्नों को हल करेंगे। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, ध्वनि की चाल से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है कि ध्वनि की चाल ए जो है वो है द्रव की अपेक्षा वायु में अधिक होती है। तो मैं आपको बता देता हूँ प्यारे बच्चों, जो ध्वनि की चाल होती है वो वायु में होती है तीन सौ छियालीस, ठीक है, कितनी होती है? तीन सौ छियालीस। और द्रव में होती है पंद्रह सौ इकतीस मीटर प्रति सेकंड। और ठोस में इससे भी ज़्यादा होती है, कितनी होती है? तिरसठ सौ छः हज़ार तीन सौ बीस के करीब। तो <clears throat> सबसे कम वायु में यानी गैस में, उसके बाद द्रव में, उसके बाद ठोस में। तो यहाँ पर देखो द्रव की अपेक्षा वायु में अधिक होती है, तो ये तो गलत दे रखा है। वायु की अपेक्षा द्रव में अधिक हो रखी है, ये सही बात बोल रखी है यहाँ पर। द्रव की अपेक्षा निर्वात में अधिक होती है, तो ये भी गलत है, निर्वात तो कुछ नहीं होता। वायु की अपेक्षा निर्वात में अधिक होती है, तो ये भी गलत है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही है। तो आप ध्यान रखोगे सबसे कम वायु में, उसके बाद द्रव में, उसके बाद ठोस में। और निर्वात में क्या होती है, जो वायु, वायु की अपेक्षा निर्वात में अधिक होती है। वायु और निर्वात के लगभग हम एक जैसी सी मानते हैं। आगे देखो इकतालीस, दिए गए ग्राफ में कार ए और कार ब गतिमान उपरोक्त ग्राफ के आधार पर सही कथन क्या है। कार ए की चाल ब से अधिक है, कार ए की चाल ब की चाल से अधिक है, कार ब की चाल ए से अधिक है, कार ए की चाल तथा बी की चाल समान है। ग्राफ की सहायता से कार की चाल की तुलना नहीं कर सकते। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर देखो समय और दूरी ग्राफ है, समय और दूरी ग्राफ है। इसमें आप देखो दूरी है ना समय के साथ कौन ज़्यादा, टावर किसका ऊंचा जा रहा है, ए का जा रहा है, किसका जा रहा है, और ब है वो नीचे रह रही है। तो कार ए की चाल ब से अधिक है, यानी समय के साथ ए ने ज़्यादा दूरी तय की है, ज़्यादा उसकी चाल है और ब की कम चाल है। ग्राफ ऊपर जा रहा है तो आप समझ गए होंगे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही है, कार ए की चाल ब से अधिक है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, आगे क्या है, बयालीस बयालीस में मार्च माह में अधिकतम तापमान के परिवर्तन को ग्राफ द्वारा दर्शाया गया है। एक्स एक्स पर दिनांक एवं वाई एक्स पर तापमान को डिग्री सेल्सियस में दिखाया गया है। अब देखो तीन तारीख को जो तापमान था वो छब्बीस डिग्री सेल्सियस था और चार को तापमान जो है वो ये तेईस और चौबीस के बीच में है, पाँच को यहाँ पे है, छः को यहाँ पे है, सात को यहाँ पे है। तो दिनांक एवं अधिकतम तापमान का सही युग्म बताइए। तो प्यारे बच्चों आपको सही युग्म बताना है, कितने तारीख को तापमान जो है, दिनांक एवं अधिक तापमान की सही युग्म बताइए। तो यहाँ आप देखो जो तीन तारीख को है और सबसे ऊंचा है छब्बीस, तो कौन से में ऐसी तीन मार्च छब्बीस डिग्री सेल्सियस बी ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। पहली ने लकड़ी के कोयले को जलता हुआ एक कोयले का जलता हुआ एक टुकड़ा लिया और उस उससे उत्सर्जित होने वाली गैस को एक परखनली में एकत्रित किया। यह गैस चूने के पानी को दूधिया कर देती है, जिसे निम्न रासायनिक समीकरण द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। यानी ए के जगह क्या आएगा और बी की जगह क्या आएगा। तो प्यारे बच्चों, पहली ने लकड़ी के टुकड़े का एक जलता हुआ टुकड़ा लिया, उसमें उत्सर्जित होने वाली गैस को एक परखनली में एकत्रित किया, चूने के पानी को दूधिया कर देती है, जिसे निम्न रासायनिक समीकरण द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखो कार्बन कोयले में क्या होता है, कार्बन सी आएगा और ब की जगह क्या बनेगा, सी ओ टू बनेगा। तो ऐसा ऑप्शन कौन से में है, डी में। इसके बाद में आगे देखो नेक्स्ट, स्नेहक का प्रयोग मशीनों की क्षमता बढ़ाने के लिए किया जाता है क्योंकि यह घर्षण को बढ़ा देती है स्नेहक, यह घर्षण को कम कर देता है, यह गुरुत्वाकर्षण को बढ़ा देता है, यह गुरुत्वाकर्षण को कम कर देता है। तो प्यारे बच्चों स्नेहक तेल जो होते हैं वो पुर्जों के बीच में इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि पुर्जे घसे ना, तो घर्षण को कम करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे मोबिल ऑयल जो हम डालते हैं वो घर्षण को कम करने के लिए डाला जाता है, उन्हें स्नेहक तेल कहते हैं। आगे है, माचिस की डिब्बी को साइड से खुरदरा क्यों बनाया जाता है? माचिस की डिब्बी को साइड से खुरदरा क्यों बनाया जाता है? तो उसे सरलता से पकड़ने के लिए, उसकी कीमत घटाने के लिए, उसे मजबूत बनाने के लिए, उसका घर्षण बढ़ाने के लिए। तो ऑप्शन नंबर लास्ट आएगा इसका चौथा, उसका घर्षण बढ़ाने के लिए। घर्षण बढ़ाएंगे तो क्या होगा, खुरदरापन ज़्यादा होगा, जिससे माचिस की डिब्बी में क्या होगा, रगड़ से उष्मा उत्पन्न होगी, माचिस की तीली आग पकड़ लेगी। तो ऑप्शन नंबर चार इसका सी है। निम्न में से किस में घर्षण बल घटता है? टायरों की तीलियों को खांचेदार बनाकर बढ़ेगा, साइकिल में ब्रेक लगाकर बढ़ेगा, जूतों की तली खांचेदार बनाना बढ़ेगा, कैरम बोर्ड पर पाउडर का उपयोग करना। तो यहाँ पर इस गतिविधि में डी ऑप्शन जो है, यहाँ पर घर्षण बल है वो घट रहा है।
तो यहाँ पर कौन सा आ जाएगा? इसका डी आ जाएगा। आगे देखो, एक कॉपर की नली को लंबे समय के लिए वायु में खुला छोड़ दिया जाता है तो उस पर हरे रंग की एक परत जम जाती है। यह हरा रंग मिश्रण है किसका? तो यहाँ पर कॉपर की नली को वायु में, कॉपर की नली सी यू की नली को वायु में खुला छोड़ दिया जाता है तो उस पर हरे रंग की परत, यह हरा रंग किसका है? तो प्यारे बच्चों, वो जो हरा रंग जो होगा वो कॉपर हाइड्रोक्साइड व कॉपर कार्बोनेट का होगा। आपको याद रखना है ये किसका होगा, कॉपर हाइड्रोक्साइड का और कॉपर कार्बोनेट का होगा। आगे है इसके बाद में सही कथन का चयन कीजिए। प्राकृतिक गैस का पाइप के माध्यम से परिवहन करना मुश्किल है। प्राकृतिक गैस को सीधे घरों और कारखानों में नहीं जलाया जा सकता। प्राकृतिक गैस को उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस के रूप में संग्रहित किया जा सकता है। प्राकृतिक गैस का उपयोग बिजली उत्पादन के लिए नहीं किया जा सकता। ये सही नहीं है, ये भी सही नहीं है, ये भी सही नहीं है। ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका प्राकृतिक गैस को उच्च दाब पर संपीड़ित करके, तो एलपीजी और सीएनजी जो है उनको हम सिलेंडरों में भरते हैं उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस के रूप में। तो यहाँ पर सी ऑप्शन इसका सही है। आगे उनचास, उनचास में क्या है? एक समान चार गेंदों को क्रम से ईंट, सीसा, सीमेंट, कीचड़ की क्षैतिज सतह पर सतह को स्पर्श करते हुए एक समान वेग से लुढ़काया जाता है। तो किस सतह पर गेंद अधिकतम दूरी तय करेगा? तो जहाँ पर घर्षण कम होगा वहाँ पर अधिक दूरी तय करेगा। तो ईंट, सीसा, सीमेंट, कीचड़, तो यहाँ पर प्यारे बच्चों जो सीसा जो है वहाँ पर ज़्यादा दूरी तय करेगा। इसके बाद में नीचे दी गई तालिका में भारत के चार शहरों के किसी एक दिन का तापमान एवं वर्षण यानी वर्षा दर्शाई गई है। निम्नतम तापमान मनाली का 16 और अधिकतम 35, वर्षा 0 डिग्री सेल्सियस। कश्मीर में निम्नतम माइनस चार आठ डिग्री सेल्सियस अधिकतम और वर्षा पाँच सेंटीमीटर। शिमला में अठारह और पच्चीस, वर्षा चार सेंटीमीटर। धर्मशाला में माइनस पाँच और अधिकतम सात डिग्री सेल्सियस। किस शहर में हिमपात हुआ? तो प्यारे बच्चों यहाँ पर सबसे कम तापमान जो क्या है माइनस पाँच, तो किस शहर में हिमपात हुआ हो सकता है? यहाँ कश्मीर में भी माइनस चार है। और किस शहर में हिमपात हुआ है? तो यहाँ माइनस कश्मीर के अंदर जो बारिश हुई है वो पाँच सेंटीमीटर हुई है, तो यहाँ पर बारिश नहीं हुई, वो तो यहाँ भी जाता लेकिन नहीं हुई, यहाँ हुई है साथ में, तो किस के रूप में हुई है? हिमपात के रूप में हुई। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, क्योंकि हमें साथ में वर्षण भी देखना है, तो वो कश्मीर में हुआ है तो कश्मीर में ही हिमपात हुआ है। आगे देखेंगे, नीचे दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए।
एक्स वाई रेखा, ये देखो आपतित किरण है, जानी चाहिए सीधी, ये परावर्तित होकर के इधर हो रही है। तो परावर्तित किरण कौन सी है इसमें से? यहाँ पर परावर्तित किरण है इसमें से, ये देखो जिस कोण से टकराएगी उसी कोण से वापस लौटेगी। तो यहाँ पर स जो है वो क्या है? परावर्तित किरण है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। अगर ये साठ है तो साठ तक ही ये यहाँ तक जाएगी, साठ तक। तो सी किरण ही आ रही है इसमें, तो सी क्या है? परावर्तित। जैसे ये अगर अभिलंब है, ये साठ डिग्री का कोण है तो इधर भी साठ डिग्री कोण से जाएगी, तो ए साठ यहाँ पर इस तरफ साठ का बन रहा है तो ये यहाँ तक स किरण तक है, तो ये परावर्तित किरण कौन सी हो जाएगी? स हो जाएगी, यानी सी ऑप्शन इसका सही है। आगे है बावन, निम्न में संपर्क बल क्या है? तो दो सतहों के संपर्क पर जो बल लगता है वो संपर्क बल होता है। तो पेशीय बल, पेशीय बल जैसे हाथों से किसी वस्तु को अगर छुएंगे तभी बल लगा सकते हैं, तो पेशीय बल संपर्क बल है। चुंबकीय बल दूर से ही लग जाता है, दो चुंबकों के बीच आप देखो। स्थिर विद्युत बल भी संपर्क बल नहीं है, गुरुत्वाकर्षण भी संपर्क बल नहीं है, तो ये सारे ऑप्शन गलत हैं। ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है। यानी आपस में दो वस्तुओं का संपर्क होना जरूरी है। क्या चुंबक में जरूरी है? चुंबकीय बल में जरूरी नहीं है, स्थिर विद्युत बल में जरूरी नहीं है, गुरुत्वाकर्षण बल में भी जरूरी नहीं है। ये असंपर्क बल हैं। तो आप चुंबकीय बल, स्थिर विद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल को असंपर्क बल कहेंगे और पेशीय बल को संपर्क बल कहेंगे। आगे है तिरपन, निम्न कथन में दैनिक जीवन में उदासीनीकरण अभिक्रिया का क्या उदाहरण? उदासीनीकरण अभिक्रिया होगी अम्ल और क्षारकों के बीच, अम्ल और क्षारकों के बीच। तो चींटी के काटने पर बेकिंग सोडा लगाना, तो ये उदासीनीकरण अभिक्रिया का उदाहरण है। अपाचन से मुक्ति हेतु प्रति अम्ल देना, ये भी उदासीनीकरण अभिक्रिया का उदाहरण है। अपाचन में इस अम्ल बनता है, हम प्रति क्षार देते हैं, प्रति अम्ल देते हैं, तो उदासीनीकरण है। कारखानों के अपशिष्ट में अम्लीय पदार्थ मिलाना, क्षारीय मृदा में जैव पदार्थ मिलाना, तो ये जो है वो भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो सही नहीं है वो पूछा है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका यहाँ पर आ जाएगा। उदासीनीकरण अभिक्रिया है कौन सी नहीं, तो सी नहीं है यहाँ पर। चौवन है, ताजमहल के पास मथुरा तेल परिष्करणी स्थापित है। इस परिष्करणी की उपस्थिति के द्वारा उत्पन्न किन कारणों से ताजमहल को हानि हो रही है? तो प्यारे बरसों, प्यारे बच्चों, उनसे क्या है, जो सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जैसी हानिकारक गैसें निकलती है, जब बारिश होती है तो बारिश के पानी के साथ मिलकर वो बनाती है अम्ल, तो अम्लीय वर्षा होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, अम्ल वर्षा का उत्पन्न होना।
आगे है, एक्स एक भौतिक इकाई है जो किन्हीं दोस्तों के बीच स्नेह के रूप में घट जाती है। एक्स निम्नलिखित में से किसको प्रदर्शित करता है? तो प्यारे बच्चों, एक्स जो है उसको कम करने के लिए हम स्नेहक तेल प्रयोग ले रहे हैं। तो एक्स क्या हो सकता है? घर्षण हो सकता है। तो एक्स क्या चीज़ है? घर्षण है। घर्षण को कम करने के लिए हम चिकने पदार्थ काम में लेते हैं, उन्हें स्नेहक कहते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा? एक्स की जगह घर्षण आएगा। तो आगे दो दरों ए तथा ब के विद्युत चालन की जाँच करने के लिए संपरिक्षेत्र का प्रयोग किया गया। यह देखा गया कि संपरिक्षेत्र का बल्ब द्रव ए के साथ चमकीला दीप्त हुआ, जबकि द्रव ब के लिए अत्यंत दीप्त धीमा दीप्त हुआ। निम्नलिखित में से कौन सा कारण सही है? तो यहाँ पर कारण आपको सही बताना है। तो यहाँ पर देखो, इसमें तेज जल रहा है ए में, इसमें धीमा जल रहा है, इसका मतलब बी ऑप्शन इसका सही है। द्रव ए द्रव ब से अच्छा चालक है, तो बिल्कुल ये सही है। आगे है, निम्नलिखित में चित्र में दर्शाए जंतु के जीवन चक्र के विभिन्न अवस्था में ए बी सी डी व क्रमशः हैं। ए बी सी डी के आपको नाम लिखने हैं। तो यहाँ पर ये तो अंडे हैं, क्या हैं? अंडे हैं। इसके बाद में ब जो है वो आरंभी टेडपोल है, इसको क्या लिख सकते हैं? आरंभी टेडपोल, टेडपोल है ये। इसके बाद में ये क्या है? बाद का टेडपोल है। और बाद के टेडपोल से क्या बनता है? वयस्क मेंढक बनता है। तो ये देखो ऑप्शन किसमें? अंडे, आरंभी टेडपोल, बाद का टेडपोल। तो ऑप्शन नंबर बी में आपको नजर आ रहे हैं अंडे, आरंभी टेडपोल, बाद का टेडपोल, बाकी में आगे पीछे लिखे हुए हैं। तो छप्पन का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे देखो, और एक और बता देता हूँ, जो मेंढक जो होता है वो बाह्य निषेचन करता है, यानी इसमें नर युग्मक और मादा युग्मक का जो मिलन होता है वो पानी के अंदर होता है, तो वो क्या होता है? बाह्य निषेचन। और एक बात और, निषेचन के बाद में ये जैसे टेडपोल बन गए, इस टेडपोल को वयस्क में बदलने के लिए आयोडीन की मात्रा उस पानी के अंदर होनी जरूरी है। अगर आयोडीन होगा तो थायरोक्सिन हार्मोन बनेगा, और थायरोक्सिन हार्मोन बनेगा तो ये मेंढक में बदलेगा। अगर मान लो उस पानी के अंदर आयोडीन नहीं है तो थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होगा और वयस्क जो टेडपोल है वो मेंढक में नहीं बदल सकेगा। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। आगे है अठावन, गत्ते के किस टुकड़े में एक छोटा सा छिद्र पी किया गया? छिद्र को चित्र में दिखाए अनुसार एक टॉर्च द्वारा प्रकाशित किया गया। छिद्र से निकलने वाले प्रकाश की किरण दर्पण पर गिरती है। आंख को किस बिंदु पर रखे जिसे सुराग को देखा जा सके? तो आंख को किस बिंदु पर रखे कि सुराग को देखा जा सके?
तो सुराग को देखना है हमें, सुराग तो तभी दिखेगा तब यहाँ होंगे, ओ पर होंगे, बैटरी की सीध में ही होंगे, तो सुराग तो यहीं से दिख सकता है। तो लास्ट वाला ऑप्शन इसका सही है, डी। ध्वनि का संचरण इस प्रश्न को दोबारा से देखते हैं हम। गत्ते के किसी टुकड़े में एक छोटा सा छिद्र पी किया गया, छिद्र को चित्र में दिखाए अनुसार एक टॉर्च द्वारा प्रकाशित किया गया। छिद्र से निकलने वाले प्रकाश की किरण किसी दर्पण प्रकृति आंख को किस बिंदु पर रखेंगे जिससे सुराग को देखा जा सके, वो इस पर इसके अंदर देखना है। तो वो आपको देखो ऐसे इसमें जाएगा तो ये ऐसे परावर्तित हो जाएगा, तो एल बिंदु पर रखना होगा। कौन से बिंदु पर रखना होगा? दर्पण में ऐसे यहाँ पर आपको गत्ता दिखेगा, यहाँ उसका सुराग दिखेगा और टॉर्च दिखेगी, तो वो एल बिंदु पर होगा। सॉरी, आगे है ध्वनि का संचरण होता है, तो ये मैंने पहले भी आपको बता दिया। तो ठोस द्रव और गैसों में सभी में होता है, सबसे कम गैसों में, उसके बाद द्रव, उसके बाद ठोस। जब पंखा पुराना हो जाता है तो चलते चलते वो ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करने लगता है। ऐसे में जब हम मिस्त्री को दिखाते हैं तो वो पंखे में तेल डाल देता है। क्यों? तेल के द्वारा पंखा चमकने लगता है। गलत। घर्षण बल बढ़ाने के लिए, असंपर्क घटाने के लिए, घर्षण बल को कम करने के लिए, तो ऑप्शन डी आएगा इसका। तेल क्यों डाला जाता है? घर्षण बल को कम करने के लिए। तो प्यारे बच्चों, आज हमने 21 प्रश्न हल किए, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आए होंगे। इस तरीके से हम रोज़ाना 20 प्रश्न हल करेंगे और आपको इसी तरह से चैनल के साथ जुड़े रहना है, सब्सक्राइब करना है जो बच्चे नए हैं, लाइक करना है, अपने साथियों को शेयर करना है। धन्यवाद, कल मिलते हैं। Okay, bye bye.